नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं हमारे चैनल FNOSURE में। फ्रेंड्स, आज हम आप लोग के लिए एक पेड स्ट्रेटजी लेके आए हैं। बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छी काम करती है, मैं भी इसको यूज़ करता हूँ। ये स्ट्रेटजी उन लोगों के लिए है जो नाइन टू फाइव जॉब में हैं या जो शॉपकीपर हैं, जो बराबर स्क्रीन को मॉनिटर नहीं कर सकते हैं। देखिए, जो नाइन टू फाइव जॉब में रहते हैं या जो बराबर स्क्रीन को मॉनिटर नहीं कर सकते, उनके लिए ट्रेडिंग कर, daytrading करना या कंटिन्यूस स्क्रीन स्क्रीन को वॉच करना या ट्रेडिंग को एज ए कैरियर बनाना कभी-कभी काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है। तो हम मैंने काफ़ी बैक टेस्टिंग करके ये स्ट्रेटजी को फाइंड आउट किया हुआ है। आशा करता हूँ यह स्ट्रेटजी सीखने के बाद आप लोगों को कुछ ना कुछ इससे जरूर फायदा होगा। तो चलिए, तो सबसे बड़ा सवाल है, हम अपनी करंट जॉब के साथ साथ ट्रेडिंग कैसे करें और थोड़ा बहुत मंथली इनकम उससे निकालें। हमारे पास नाइन टू फाइव की जॉब है या फाइव के बाद <laughs> और भी ज़्यादा उसके आगे का भी टाइमिंग है, जॉब का तो कोई टाइमिंग ही नहीं है। तो ये स्ट्रेटजी आखिर में है क्या, कैसे हम लोग इसको फॉलो करें, कैसे बैक टेस्टिंग करें, कैसे फॉरवर्ड टेस्टिंग करें, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे। देखिए, स्ट्रेटजी बिल्कुल सिंपल है। हम लोग तीन थ्री वेव पैटर्न को यूज करने वाले हैं और साथ में हम लोग प्राइस एक्शन को भी देखेंगे और फिबोनाची का 1.61618 लेवल को यूज करेंगे एज अ टारगेट। मतलब इसमें हम लोग तीन चीज यूज कर रहे हैं, थ्री वेव पैटर्न यूज कर रहे हैं, प्राइस एक्शन को यूज कर रहे हैं और फिबोनाची को यूज कर रहे हैं। हमारा जो गोल रहेगा कि हम प्राइस एक्शन के अनुसार थर्ड वेव पे अपने को ट्रेडिंग करनी है। मतलब प्राइस एक्शन को देखते हुए जैसे ही थ्री वेव पैटर्न में थर्ड वेव आती है वहां पे हम लोग को ट्रेडिंग करनी है और आ, आगे का हम लोग को अपना टारगेट बुक करना है। अब ये थ्री वेव है क्या? तो थ्री वेव पैटर्न सिंपली आपका जो आपने सुना होगा elliottwave के साइकिल के बारे में, elliottwave theory या elliottwave cycle के बारे में, तो ये elliottwave जो कंप्लीटली फाइव वेव पैटर्न और साइकिल से बन के बना होता है, जिसमें से इम्पल्सिव वेव होते हैं। मतलब अगर मार्केट अप ट्रेंड के लिए हो रहा है तो वो इम्पल्सिव वेव होते हैं और इम्पल्सिव वेव के साथ साथ करेक्टिव वेव्स भी होते हैं उसके अंदर। मतलब आप देखोगे कि मार्केट कभी भी जो है एक सीधी रेखा में ऊपर नहीं जाता है, वो ऊपर जाता है। अभी आप यहाँ देखो, ये ऊपर गया, थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर गया, ये ऐसा होता है। ये टोटल एक फाइव वेव का elliottwave का एक साइकिल होता है। इसमें जितने ये ऊपर वाले हैं ये इंपल्सिव वेव हैं और ये जो उतने डाउन वाले आ रहे हैं ये उसके करेक्टिव वेव या उसका काउंटर ट्रेंड जैसे कह सकते हैं। तो वेव वन, थ्री एंड फाइव ये ट्रेंड के डायरेक्शन में ही घूमते हैं। जैसे ये वेव वन, फिर ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया। तो वन, थ्री और फाइव जो होता है वो ट्रेंड के डायरेक्शन में घूमते हैं और जो करेक्टिव ये टू और फोर ये इसके काउंटर पार्ट होते हैं, मतलब इसके करेक्टिव फेज होते हैं। तो हमारा जो फोकस रहेगा केवल थ्री, थ्री वेव पे रहेगा। हमारा जो फोकस है केवल थ्री, मतलब वन, टू और थ्री।
ये और ये और ये, मतलब एक इंपल्सिव वेव, फिर करेक्टिव वेव, फिर एक इंपल्सिव वेव। क्योंकि इसका कारण मैं आपको बताऊं, elliottwave थ्योरी एक सब्जेक्टिव है, मतलब चर्चा का भी विषय है ये, कभी-कभी बहुत जगह काम करता भी है और कभी-कभी नहीं भी काम करता है। तो ये टोटली हम लोग उसके 5 वेव पैटर्न पे टोटली इस पे रिलायबल नहीं कर सकते हैं। तो मैंने इसमें चूज किया है कि हम केवल थ्री, थ्री वेव को ही लेंगे, elliottwave के 3 वेव को ही लेंगे, मतलब 1 इम्पल्सिव वेव, फिर इसमें थोड़ा सा जो करेक्शन आया, फिर मार्केट वापस से उसको ऊपर को जाने लगा, तो वहां पे हम लोग का जो ये, ये ट्रेड सेटअप को हम लोग लेकर आगे ट्रेडिंग करेंगे। इसमें हमारा जो पहला स्टेप रहेगा कि हमें घुसने, मतलब इस ट्रेड में घुसने से पहले हम लोग क्या करना है, find an impulsive wave, a corrective price move and another impulsive wave. जैसे आपने देखा कि ये देखो, एक ये इंपल्सिव वेव आया नीचे से ऊपर तक, फिर एक करेक्टिव प्राइस मूव आया, मतलब यहाँ से ये यहाँ से जो है एक बुल रन हुआ, फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आया, थोड़ा सा मार्केट नीचे आया, फिर एक थर्ड वेव ऊपर के लिए जाने लगा। तो ये जो थर्ड वेव है, ये जो ये वाला जो थर्ड वेव है, हमको यहीं पे ट्रेड लेना है, यही हमारा है। तो हम, हमको चार्ट पे यही, ये इसी चीज को फाइंड आउट करना है, एक इंपल्सिव में फाइंड आउट करना है और एक करेक्टिव मूव फाइंड आउट करना है, और फिर देखना है कि ये उसके बाद एक फिर एक इंपल्सिव मूव कहाँ पे हो रहा है। देखिए, पहला एक इंपल्सिव व्यू, फिर एक उसका करेक्टिव प्राइस एक्शन का व्यू, फिर थर्ड हो गया आपका उसका अनदर इंपल्सिव व्यू। तो जो ये तीसरी वेव है, हम लोग यहीं पे जो है इसी पे ही हमको अपना एंट्री लेनी है, इसी पे हम लोग अपना ट्रेडिंग करेंगे। ये देखिए, ये अप ट्रेंड का है, मतलब अप ट्रेंड में जब मार्केट बुल रन में जाता है, ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर को गया। इसमें ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, ठीक है। अब देखिए, हमने ये मान के चलो ये मार्केट एक बुल रन में चल रहा है, ठीक है, और हम बुलिश हैं, तो हमने एक, एक वेव फाइंड किया, impulsive wave A to B, ठीक है, उसके बाद एक करेक्टिव वेव फाइंड किया बी टू सी, ठीक है। अब ये जो, ये जो थर्ड वेव है, ये जो सी टू डी है, ये जो थर्ड वेव है, ये थर्ड वेव कब कहलाएगी, मतलब जब ये बी के बी का ये जो लेवल है इसको तोड़ देगी। मतलब, मतलब यहाँ से देखो, यहाँ से प्राइस ऊपर गया, बी से रिजेक्शन लिया, यहाँ से करेक्शन आया, करेक्शन आया, करेक्शन आया, ठीक है, फिर यहाँ से ऊपर उठने लगा। अब देखो ये जो पिछला इसका जो लास्ट हाई था उसको भी ब्रेकआउट कर दिया, अब ब्रेकआउट करके ऊपर अब इसके पास सस्टेन करने लगा। तो अब ये हमारा जो है कि third, third wave, three wave pattern जो है यहाँ पे स्टेब्लिश हो गया, ये हम, अब इस पे हम लोग काम कर सकते हैं। सिमिलरली डाउन ट्रेंड में देखो, ये प्राइस ऊपर, ऊपर से नीचे को आ रहा है, फिर थोड़ा सा ऊपर के लिए रिट्रेस किया, फिर वापस नीचे आया। ए से प्राइस बी में आया, बी से ऊपर गया, करेक्शन लिया थोड़ा सा, फिर वापस से नीचे डी के लिए आ रहा था, लेकिन यहाँ पे आने से पहले इसने बी को, ये जो यहाँ पे इसका जो सपोर्ट था इसको तोड़ दिया, तो ये एक बेयर मार्केट का एक डाउन ट्रेंड हो गया, ठीक।
अब देखो ये जो हम लोग ने देखा ए टू बी जो स्विंग है, ये यहाँ से यहाँ तक ए टू बी और ये सी, ये जो स्विंग है ना, ये ये काफी इंपॉर्टेंट है इस, इस जो मैं स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ इसके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अगर ये बहुत छोटा होगा, मतलब ये आप, आप तुम आप, आप लोग देखोगे कि ये छोटा है, मतलब यहाँ पे करेक्शन आया फिर ऊपर गया, जितना छोटा लोग है तो ये उतना ये कंफ्यूजन देगा और उतना इसका जो टारगेट अचीवमेंट थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा और स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। और बहुत ह्यूज होगा, मतलब बहुत बड़ा होगा, मतलब यहाँ गए यहाँ गया बहुत बड़ा सा एक नीचे बी बना दिया तो उसका टारगेट आने में भी काफी समय लग सकता है, वीक्स लग सकता है, काफी डेज लग सकते हैं। तो इस चीज का भी हम लोग को ध्यान रखना है कि एक ये जो मूव है हमारा एक मीडियम टर्म में होना चाहिए, मतलब ना बहुत ज्यादा छोटा होना चाहिए ना बहुत ज्यादा बड़ा होना चाहिए। अब देखिए हमारे स्ट्रेटजी के रूल्स क्या क्या हैं। पहला देखिए, trend line ब्रेकआउट होना चाहिए और हम लोग ए और बी पैटर्न को फाइंड आउट करेंगे, उस पर फिबोनाची लेवल को ड्रॉ करेंगे बी से ए तक, और 50% का जो लेवल होता है फिबोनाची में 58%, 38% के आसपास हम लोग इसमें ट्रेड में घुसेंगे अगर हमारा कंडीशन मैट कर गया। और हमारा जो टारगेट होगा वो फिबोनाची का 1.618 लेवल का होगा। इसको आप स्क्रीनशॉट बना के भी रख सकते हो चाहो तो, या नोट कर लो, यही हमारा इसका रूल्स है इसके। अब ये देखो आप, ये देखो एक चार्ट है, ये टाटा स्टील का चार्ट है, देखो इसमें मैंने ड्रॉ कर रखा है फिबोनाची, यहाँ पे देखो, ये देखो, ये ये एक ए बी, मतलब ये यहाँ से एक मार्केट आ रहा था, अब हमें यहाँ पे ट्रेड लेना है, ठीक है। अब ये हमने एक फाइंड आउट कर लिया यहाँ पे, ठीक। अब मैंने फिबोनाची को जीरो से लेकर यहाँ तक ड्रॉ किया, यहाँ से यहाँ तक का, ठीक। अब हमारा क्या था पहला कि हमने एक A B pattern find out कर लिया। सेकंड क्या था हमारा टारगेट क्या था, फिबोनाची का 1.618 लेवल, ये जो फिबोनाची का 1.6, जो मतलब जब आप ये आप ड्रॉ करोगे ना, यहाँ पे मैं आगे आपको चार्ट पे दिखाऊंगा लाइव, जब यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ करोगे तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर ड्रॉ हो जाएगा। तो ये हमारा टारगेट है। उसके बाद हमारा क्या, हम ट्रेड कहाँ लेंगे, जब ये एक इंपल्सिव वेव आया जैसा कि हमने बताया था, इसके बाद फिर क्या मार्केट थोड़ा करेक्शन लेगा यहाँ से, फिर करेक्टिव वेव आएगा, तो हमारा जो ट्रेड का जोन है वो इस जोन में रहेगा, ये मतलब 61, 50, 38, ये आसपास यहाँ पे हमारा बाई जोन बनेगा। अभी देखो ये तो यहीं से ऊपर जंप कर गया, हो सकता है थोड़ा 50% आए या 13 और थोड़ा सा नीचे आए, यहाँ से हम लोग ट्रेड में एंट्री करेंगे। मतलब हमारा जो बाई एरिया रहेगा वो इन तीनों फिबोनाची के तीन लेवल के बीच में हमारा ये बाई एरिया रहेगा।
अच्छा हाँ, अगर मान लो यहाँ से यहाँ तक एक इंपल्सिव मूव आया है, ठीक है, उसके बाद एक करेक्टिव मूव आया, नीचे आ रहा, नीचे आ रहा, नीचे आ रहा, फिर थोड़ा सा ऊपर गया, लेकिन अगर ऊपर गया यहाँ पे और ये 50% का जो फिबोनाची का, मतलब आप लोग ने ये ड्रॉ कर लिया है, और 50% का जो ये फिबोनाची का लेवल है इसको ये तोड़ नहीं पाया या इसके ऊपर प्राइस सस्टेन नहीं किया, इसके नीचे ही रह गया या नीचे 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 आने लगा या यहाँ पे घूम रहा है, तो हम यहाँ पे वो सेटअप को मैं इग्नोर कर देंगे, सेटअप में हम लोग नहीं घुसेंगे, ठीक है। हम लोग को क्या चाहिए, 50% के ऊपर थोड़ा सा रिट्रेस करे प्राइस, तब हमको वो सेटअप हम लोग का एक परफेक्ट सेटअप बनेगा। और वो टाइम पे जब हम यहाँ पे एंट्री मार जाएंगे तो हमारा जो स्टॉप लॉस होगा ये 23.6 लेवल है, इसकी इसी यहाँ पे या इसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस लेगा। मान लो, मान के चलो अगर हम ये 819 में या 796 में परचेस कर रहे हैं तो इसका जो स्टॉप लॉस रहेगा ये 745 या 740 इसके आसपास रहेगा। अच्छा, मैं आपको बता रहा हूँ ये, ये जो स्ट्रेटजी है ये इंट्राडे के लिए नहीं है, ये स्ट्रेटजी स्विंग ट्रेड के लिए है और फ्यूचर ट्रेड के लिए है, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान में रखना, क्योंकि ये मैंने पहले स्टार्टिंग में वीडियो को बता रहा था कि जो भाई जॉब वाले हैं, जो या जिनको अपना बिजनेस अदर है या शॉप पे जो बैठते हैं, जो बराबर चार्ट नहीं देख सकते हैं, nine to five, nine to साढ़े nine to three monitor stock market का नहीं देख सकते हैं कि भाई कैटे कैसा पैटर्न बन रहा है, या daytrading उनके लिए उतना ईजी नहीं है, चैलेंजिंग हो रहा है, तो ये उनके लिए है। तो वो फ्यूचर का एक लॉट ले सकते हैं जो पूरा उसका मंथली एंड में मतलब एक महीने का पूरा टाइम उनके पास रहता है। मतलब अगर आप ये सेटअप बना के यहाँ पे एंट्री कर रहे हो तो यहाँ से आपके पास एक महीने का टाइम है ना, मतलब मान लो अगर आप मंथ के 10 तारीख को आपने ट्रेड लिया तो अगला 20 दिन, 20 से 15 दिन आपके पास टाइम है, ठीक है। ये इंट्रा, ये स्ट्रेटजी इंट्राडे के लिए नहीं है, इस चीज को आप ध्यान में रखना। तो हमने क्या किया था कि पहला हमको क्या करना था कि ए बी पैटर्न, मतलब एक इंपल्सिव वे फाइंड करना था, फिर देखना था कि उसका करेक्शन कहाँ तक आ रहा है, फिर करेक्शन ये 61, 50, 38 इन तीनों फिबोनाची के इन तीनों लेवल के बीच में हमें इसको प्राइस को बाई करना है, स्टॉप लॉस हमें 23.6 लेवल के नीचे लगाना है, और उसके बाद हमारा जो टारगेट रहेगा ये 1.618 का रहेगा। अब जैसे जैसे ये ऊपर ऊपर जाएगा हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते, ये नहीं कि यहीं पे छोड़ दिए, कोई बैड न्यूज आ गई सीधे नीचे भाग गया तो <laughs> वहां पे तो आपको फायदा ही नहीं मिला ना। जैसे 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 ये ऊपर जा रहा है ये नीचे से धीरे धीरे उसी हिसाब से स्टॉप लॉस ऊपर ट्रेल करते चले जाएंगे हम लोग। देखिए फ्रेंड्स, ये HDFC bank का डेली चार्ट का, डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। HDFC bank देखिए ये एक डाउन ट्रेंड में चल रहा था, यहाँ से जो मार्च में ये लॉकडाउन लगा और यहाँ से भी धड़ाधड़ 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 धड़ा यहाँ से गिरना चालू हुआ। अब यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया कि अब हमें यहाँ से कैसे बाई करना है, क्या है, इत, इतने इत, यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम जोन था ये बहुत ही रिस्की और कंफ्यूजन वाला था। तो हम लोग के जो हम लोग ने अभी जो लास्ट टाइम देखा, पहले मैं आपको एक बार और फिर से दिखा दे रहा हूँ कि हम लोग को क्या क्या था। देखिए ये हम लोग के रूल्स थे। क्या था? Trend line breakout, A B pattern को फाइंड आउट करना, फिबोनाची लेवल को ड्रॉ करना बी से लेकर ए तक, और 50% के आसपास जो है हमें ट्रेड लेना है और टारगेट 1.618 का हमारा ये जो टारगेट रहेगा, ठीक है। तो इसको हम लोग चार्ट पे देख रहे हैं। चलो इसको मैं सब डिलीट कर देता हूँ। देखो ये एक trend line है, मैंने ड्रॉ कर ली यहाँ पे, ठीक। अब मान के चलो यहाँ पे लॉकडाउन लगा था और वो मार्केट गिर गया था, तो मैं एक, फिर वो धीरे धीरे ऊपर को आ रहा था, हो रहा था, मैंने एक trend line लगा ली यहाँ पे। अब क्या करना है, हमें एक स्विंग लो और एक स्विंग हाई फाउंड फाइंड करना है। देखो ये एक इंपल्सिव वेव गया, फिर यहाँ से करेक्शन आ रहा है, ठीक है। हम ट्रेंड यहाँ पे लेंगे जब ये ऊपर जाने लग रहा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमने ए और बी, मतलब ये देखो ये ए, ये ए और एक ये बी, ठीक है। ए बी लेवल हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हमें क्या करना है, बी से लेकर ए ए तक हमने एक फिबोनाची लेवल ड्रॉ कर लिया यहाँ पे, ठीक। अब देखो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ से प्राइस हमारा देखो यहाँ से प्राइस हमारा ऊपर को गया, ठीक। तो यहाँ थोड़ा सा रिटेस्ट लिया यहाँ पे नीचे को, तो ए बी हमने क्या किया, पहला ए बी पैटर्न ड्रॉ किया, ट्रेंड trend line को ब्रेकआउट किया, फिबोनाची का लेवल ड्रॉ कर दिया। अब देखो ये ये वन पॉइंट, इसको थोड़ा सा मैं इसका विजुअल ऑर्डर सही कर देता हूँ, ब्रिंग टू पॉइंट। देखो ये वन पॉइंट जो ये है ना 1.618, ये जो लेवल है ये हमारा टारगेट पॉइंट है, ठीक है। तो trend line को ब्रेकआउट किया, ए बी पैटर्न हम लोगों ने फाइंड आउट किया ए से लेकर बी तक। एक बार फिर से आपको दिखा दे रहा हूं, ये ये यहाँ पे क्लिक किया और ये सीधे यहाँ पे बी में ले आए खींच के, ठीक। अब हम यहाँ पे अब देख रहे हैं कि हमें ट्रेंड कहाँ लेना है, ये गया ये गया। अब हमने क्या था, हमारा जो ट्रेंड लेने का जोन था 50, 38 और 61, ये तीनों के बीच में हमारा जो मतलब ये जो ये जो जोन है, ये हमारा जो जोन है, ये हमारा बाइंग जोन था, ठीक है। अब हमारा प्राइस देखो यहाँ पे आ गया, हमने ये 23 के लेवल के आसपास का यहाँ पे या इसके नीचे का हमने एक स्टॉप लॉस लगा दिया यहाँ पे। और अब देखो इसके बाद देखो ये प्राइस गया गया गया, ऊपर गया ऊपर गया ऊपर गया ऊपर गया, देखो अल्टीमेटली हमारा टारगेट अचीव हो गया यहाँ पे जाके, ठीक। क्लियर हुआ। आप चलिए एक डाउन ट्रेंड दूसरा देखते हैं इसी तरह। ये तो हमने एक बुल रन का देख लिया, अब एक डाउन ट्रेंड का भी देख। अब नेक्स्ट देखिए फ्रेंड, डाउन ट्रेंड के लिए ये देखिए लूपिंग का डेली चार्ट है। यहाँ पे हमने एक trend line ड्रॉ करी, ठीक, अब देखो ये यहाँ से लूपिंग ने trend line को तोड़ दिया, यहाँ पे ये इसका हाई था यहाँ पे, ठीक, और यहाँ पे एक ये इसका लो, ये लो बनाया इसने यहाँ पे, यहाँ से थोड़ा सा फिर ग्रीन कैंडल बना के ऊपर जाने लगा। अब हम, हमें ए और बी मिल गया यहाँ पे, इसका ये, ये हो जाएगा, ये बी हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक एक trend line फिबोनाची को हम लोग ड्रॉ कर लेंगे। अच्छा आपको मैं बता दूं, अगर आप आ, मतलब बुलिश हो, ऊपर के लिए हो, तो आपको ये फिबोनाची ट्रेडिंग में ऊपर से नीचे ड्रॉ करना पड़ेगा, तब ये आपको ये 1.61 या इसका लेवल आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर आप बेरिश हो तो आपको ऊपर से नीचे, अरे सॉरी, अगर आप बेरिश हो तो आपको नीचे से ऊपर ड्रॉ करना पड़ेगा, मतलब उल्टा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखो, ये हमारे एक हमने एक लो पॉइंट ले लिया, या इसको ही मान लो या इसको ही मान सकते हो। हमने ये लो ले लिया, हमने यहाँ से इसको ड्रॉ किया, ठीक, यहाँ से यहाँ तक प्राइस आया, थोड़ा सा रिट्रेस मारा ऊपर, हमारे बाइंग जोन के अंदर घुस गया। हमारा बाइंग जोन ये था, ठीक, हमारे बाइंग जोन के यहाँ पे आ गया प्राइस, इसके आसपास हमने यहाँ पे इसको शॉर्ट किया, इसका स्टॉप लॉस कहाँ लगाया, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा दिया। अभी देखो उसके बाद देखो देखो कितना सिर कितना बड़ा टारगेट मिला हम लोग को, कितना रिस्क टू रिवार्ड दो, कितना अच्छा टारगेट है। तो इसी तरह आप स्विंग में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो, फ्यूचर ट्रेड में भी इसको यूज कर सकते हो। ये स्ट्रेटजी बहुत अच्छी काम करती है। मैंने तो आ, मैं ज़्यादातर जो मैंने यूज़ करता हूँ उसको यूएसडी आईएनआर पे करता हूँ, डॉलर पे या करेंसी पे या जीबीपी आईएनआर पे भी आप कर सकते हो, उस पर भी ये काम करता है। या आपका जो भी पसंदीदा स्टॉक हो उस पर भी कर सकते हो, या आप, आपको किसी स्टॉक में स्विंग करना है। अच्छा, स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं आपको बता दूं कि <laughs> कोई ऐसा स्टॉक के में स्ट्रेटजी मत लगाना जो टोटली ऑपरेटर बेस्ड होता है या जो मल्टी बैगर स्टॉक होते हैं, उसका मैं एक अलग वीडियो बताऊंगा कि मल्टी बैगर स्टॉक में कैसे ब्रेकआउट को कहाँ पकड़ेंगे और कहाँ हमारी एंट्री होती है। तो जो ऑपरेटर ये अच्छे स्टॉक में ट्राई करना जिनकी वैल्यू 400-500 रुपए के ऊपर होती है, वो उस पर ही ट्राई करना। जो प्रीमियम स्टॉक होते हैं, जो ऐसे 10-20 रुपए, 20 रुपए, 25 रुपए, 5 रुपए वाला स्टॉक होते हैं, उस पर ये स्ट्रेटजी काम नहीं करती है, या जो या टोटली जो न्यूज़ बेस्ड होते हैं उस पर ये स्ट्रेटजी काम नहीं करती है। ओके फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा। हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मैंने अपना जो है टेलीग्राम का लिंक भी दे रखा है, उसको ज्वाइन करिए। उसमें हम लोग डेली निफ्टी, BANKNifty और करेंसी के यूएसडी आईएनआर के लेवल हम लोग शेयर करते हैं, ऑप्शन चेन के लेवल शेयर करते हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है लर्निंग के पर्पज़ के लिए। और ये वीडियो अच्छी लगे तो उसको अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम हम लोग को भी इसमें प्रोत्साहन हो, हम लोग और अच्छी अच्छी वीडियो बना के लाएँ। Thank you.